आज मैं आपको WhatsApp Se NUMBER delete karne का सही तरीका बताऊंगा, क्योंकि यदि आप गलत तरीके से करोगे तो नंबर कभी डिलीट नहीं होगा और ज़्यादातर लोग यही गलती करते हैं, जिसके बारे में मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। तो अपने WhatsApp से कॉन्टैक्ट नंबर डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में WhatsApp को ओपन करना है। WhatsApp ओपन हो जाने के बाद आपको यहाँ पर जो नीचे राइट साइड में ग्रीन कलर का आइकन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में WhatsApp contact की लिस्ट ओपन हो जाएगी और आपके मोबाइल में कितने WhatsApp contact हैं वो आप यहाँ पर सिंपली ऊपर देख सकते हैं। इस नंबर को याद रखिएगा क्योंकि ये आगे वीडियो में काम आएगा। अब जिस भी पर्सन का कॉन्टैक्ट आप डिलीट करना चाहते हैं सिंपली उसको आप सर्च कर लीजिए, या तो फिर आप नीचे स्क्रॉल करके उसको फाइंड कर सकते हैं, या फिर आप सिंपली यहाँ ऊपर सर्च करके कर सकते हैं। तो मैं उस पर्सन को ढूंढ लेता हूँ जिसे मुझे डिलीट करना है। कॉन्टैक्ट नंबर को ढूंढ लेने के बाद आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक करना है। उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उसकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। अब आपको सिंपली उसके नाम के ऊपर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उसके बारे में और इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। अब सिंपली आपको यहाँ पर ऊपर टॉप राइट साइड में थ्री डॉट का एक आइकन दिखाई देगा, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद चार ऑप्शन आपको और दिखाई देंगे। तो अब सिंपली आपको यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना है। एडिट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में एडिट कॉन्टैक्ट का पेज ओपन हो जाएगा। अब सिंपली आपको दोबारा से यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट का जो आइकन दिखाई देगा यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको डिलीट कॉन्टैक्ट का बटन दिख जाएगा। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको दोबारा से कंफर्म करने के लिए WhatsApp पूछेगा क्या आप सच में इस WhatsApp contact को डिलीट करना चाहते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पर डिलीट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप डिलीट पर क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा और नीचे आपको यहाँ पर मैसेज भी शो करने लगेगा। अब आपने ये तो जान लिया कि WhatsApp से कॉन्टैक्ट को डिलीट कैसे करते हैं और आपने एक कॉन्टैक्ट को डिलीट भी कर लिया, लेकिन ये मेथड जानने के बाद भी कभी-कभी आप WhatsApp से कॉन्टैक्ट को डिलीट नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको दूसरी मेथड के बारे में भी पता होना चाहिए। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर होम पर आ जाना है और जिस भी कॉन्टैक्ट को आप डिलीट करना चाहते हैं सिंपली आपको WhatsApp को ओपन करना है। WhatsApp को ओपन करने के बाद आपको दोबारा से उसी ग्रीन आइकन पर क्लिक करना है और जिस पर्सन को आप डिलीट करना चाहते हैं सिंपली उसका नाम या फिर उसका नंबर यहाँ से क्लिक करके देख लेना है। जैसे कि इस पर्सन को मैं करना चाहता हूँ। अब सिंपली आपको यहाँ पर होम बटन पर क्लिक करना है और अपने फ़ोन बुक पर चले जाना है। अब जिस पर्सन को आप डिलीट करना चाहते हैं सिंपली आपको यहाँ पर उसका नाम टाइप करना है। नाम टाइप करने के बाद आपको दोबारा से यहाँ पर जो थ्री डॉट का आइकन दिखाई देगा यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सिंपली आपको डिलीट कॉन्टैक्ट का बटन दिखाई देगा तो वहाँ पर क्लिक करना है। तो अब ये आपसे दोबारा पूछेगा क्या आप सच में इस कॉन्टैक्ट को डिलीट करना चाहते हैं, तो सिंपली आप इस डिलीट बटन पर क्लिक कर देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। और इस तरह से यदि आप डिलीट करेंगे तो आपके व्हाट्सएप से भी ये डिलीट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन से भी ये डिलीट हो जाएगा। अब दोनों मेथड आपने जान लिए और दोनों से ही आप अपने व्हाट्सएप के कॉन्टैक्ट को डिलीट कर सकते हैं, लेकिन फिर भी एक ऐसी गलती है जो ज़्यादातर लोग कर सकते हैं और उस गलती को आप भी दोहरा सकते हैं। वो गलती क्या है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि वो अपने व्हाट्सएप को ओपन करते हैं। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद जिस भी कॉन्टैक्ट को वो डिलीट करना चाहते हैं, सिंपली वहाँ पर चले जाते हैं और उस कॉन्टैक्ट को डिलीट करने के लिए उसकी प्रोफाइल को ओपन करते हैं। प्रोफाइल को ओपन करने के बाद यहाँ से सिंपली एडिट में जाकर यहाँ से डिलीट कॉन्टैक्ट करते हैं और डिलीट पर क्लिक कर देते हैं और उन्हें कॉन्टैक्ट डिलीटेड का मैसेज भी आ जाता है, लेकिन फिर भी वो कॉन्टैक्ट डिलीट नहीं होता। ऐसा क्यों? वो एक गलती यदि आपने नोटिस की तो उनका जो कि डेटा है वो ऑफ रहता है और यदि आपका डेटा ऑफ है और आप व्हाट्सएप पे कोई भी एक्टिविटी करते हैं तो वो रिफ्लेक्ट नहीं होती। अब सिंपली यदि मैं व्हाट्सएप को ओपन भी करूंगा तो अब देखिए डेटा ऑन करने के बाद भी ये कॉन्टैक्ट मेरे फ़ोन में रहेगा, जिस प्रकार की आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ध्यान रखिए कि जब भी आप कोई व्हाट्सएप पे चेंज कर रहे हैं तो हमेशा अपना डेटा ऑन रखें, तभी जो भी चेंजेस आप व्हाट्सएप पे करेंगे वो रिफ्लेक्ट हो पाएगा। लेकिन रुको रुको, अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुआ है, अभी एक काम और है जो कि आपको करना है। तो अब आपकी बारी है, अब आपको ये बताना है कि आपके व्हाट्सएप में टोटल कितने कॉन्टैक्ट्स हैं और यदि ये आपको नहीं पता तो मैंने बताया है कि आपको व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट्स कैसे हैं वो कैसे आपको देखना है, वीडियो आप दोबारा से देख सकते हो। मैंने अपना आंसर ऑलरेडी कमेंट में कर दिए हैं। तो चलिए देखते हैं कि किसके व्हाट्सएप में सबसे ज़्यादा कमेंट्स है। आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। और हाँ, यदि आप व्हाट्सएप से रिलेटेड और भी इसी प्रकार की वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप इन वीडियोस को क्लिक करके वॉच कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बहुत अलग-अलग तरह के टॉपिक्स पर व्हाट्सएप से रिलेटेड वीडियोस बनाए हैं। और कंप्यूटर और मोबाइल से जुड़ी इसी प्रकार की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लें, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना।